नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को ज़रूर दबाइए। दोस्तों, देवी माँ की आराधना का पर्व शारदीय नवरात्र आज 21 september गुरुवार से शुरू हो गया है, जो उनतीस september शुक्रवार तक रहेगा। इस दौरान देवी की पूजा अर्चना करने से विशेष महत्व माना जाता है। वास्तव में ऐसी कई वस्तुओं के बारे में बताया गया है जिनका खास संबंध किसी विशेष देवी देवता या दिन से माना जाता है। वास्तु के अनुसार देवी से संबंधित पांच चीज़ें नवरात्र के दौरान घर में लाई जाए तो देवी प्रसन्न होती हैं और घर परिवार पर देवी की विशेष कृपा बनी रहती है। अगर इन चीज़ों को आप अपने घर में लाते हैं तो आपकी किस्मत माता रानी बदल देती है। पहली चीज़ है कमल का फूल या तस्वीर। दोस्तों, नवरात्र के दौरान यदि घर में कमल का फूल या उससे संबंधित कोई तस्वीर लगाई जाए तो देवी लक्ष्मी की कृपा घर परिवार पर हमेशा बनी रहती है और आपके घर पर दोस्तों सुख समृद्धि बरसती है। वहीं नवरात्र के दौरान घर में चांदी का सिक्का या सोने का सिक्का लाना अच्छा माना जाता है। सिक्के पर यदि देवी लक्ष्मी या भगवान गणेश का चित्र अंकित हो तो और भी शुभ होता है। ऐसा करने से आपके घर में माँ दुर्गा की विशेष कृपा प्राप्त होती है। वहीं दोस्तों, नवरात्र के दौरान देवी लक्ष्मी की ऐसी तस्वीर घर ला सकते हैं जिसमें वे कमल के फूल पर बैठी दिखाई दे रही हो, साथ ही उनके हाथों से धन की वर्षा हो रही हो। ऐसी तस्वीर घर लाने से आपके घर पर दोस्तों धन धान्य और पैसों की बारिश होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, वहीं आप नवरात्रा में देवी सरस्वती के स्वरूप में देवी का वाहन मोर माना जाता है, इसीलिए नवरात्र के दौरान घर में मोर पंख लाकर उसे मंदिर में स्थापित करने से कई फायदे होते हैं। इसीलिए नवरात्र में मोर पंख आपकी किस्मत भी बदल सकता है। दोस्तों, अंतिम है कि आप नवरात्र के दौरान सोलह श्रृंगार का सामान घर लाना चाहिए और उसे घर के मंदिर में स्थापित कर देना चाहिए। ऐसा करने से देवी माँ की कृपा हमेशा घर पर बनी रहती है। दोस्तों, अगर आप इन पांच चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ अपने घर लाते हैं तो आपकी किस्मत बदल जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों के लिए लाभदायक सिद्ध होगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।